जब भी हम हमारे रहने के लिए मकान अथवा प्लाट लेते हैं और वहां पर रहने के लिए हम मकान बनाते हैं तो इन विषयों का आप ध्यान रखते हो तो कभी भी आपको वहां पर रहने के अनुसार आपको किसी भी प्रकार की वास्तु दोष का सामना नहीं करना पड़ेगा और कभी भी आपको नकारात्मक ऊर्जा का भी सामना नहीं करना पड़ेगा। करना क्या है, हमारे शास्त्रों में यह कहा गया है कि सम्मार्जनोपांजनेन सेकेनोल्लेखनेन च गवाम च परिवासेन भूमि शुद्ध्यति पंचभिः। यानी भूमि इन पांच कारणों से शुद्ध हो जाती है, चाहे कैसी भी भूमि हो, आपके हाथ में लग गई हो, कैसी भी भूमि आपके हाथ में लगी हो, आपको नहीं पता कि कैसी भूमि है। तो सम्मार्जना झाड़न, लीपना गोबर से लेपना, सींचना गोमूत्र गंगाजल आदि से उसको सींचना, खोदना ऊपर की कुछ मिट्टी खोद करके फेंक देना और अथवा उसके स्थान पर नई मिट्टी ला करके बिछा देना, और एक दिन रात गायों को, यानी गाय को वहां पर एक दिन और रात के लिए 24 घंटे के लिए वहां पर गायों को विचरण करने के लिए छोड़ देना। ऐसे पांच प्रकार के अगर कार्य आप करते हैं तो आपकी चाहे कैसी भी भूमि हो वो शुद्ध हो जाती है और वहां पर आपके रहने के लिए उत्तम स्थान हो जाता है। तो ये जानकारी आप सभी तक शेयर करें और ऐसी ही जानकारी आप प्राप्त करने के लिए अभी आप फॉलो करिए। नमो नमः।